बहुत से teachers quiz one quiz two quiz three quiz four को लोकेट नहीं कर पा रहे हैं। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हमें quiz one quiz two quiz three और क्विज़ फोर कहाँ मिलेगा। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप support at imagine X P dot fresh desk dot com पर मेल कर सकते हैं और यही मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले आप कोर्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख रहे हैं आपको चार कोर्सेज दिख रहे हैं। आप इसमें से जब किसी एक कोर्स को क्लिक करेंगे, सपोज़ यहाँ पर मैं अभी डिज़ाइन एंड स्टोरी टेलिंग को क्लिक करती हूँ तो मुझे यहाँ पर Post Class Quiz वन दिखाई देगा। आप देख सकते हैं कि मैंने डिज़ाइन एंड स्टोरी टेलिंग को क्लिक किया तो उसमें जाकर मुझे Post Class Quiz वन दिखाई दिया। इसके बाद इसी तरीके से यदि मैं दूसरे डिज़ाइन एंड स्टोरी टेलिंग ये वापस से वही आ गया है, हम दूसरा देखते हैं। हम इसके बाद यदि क्लिक करते हैं डिज़ाइन थिंकिंग पर तो मुझे यहाँ Post Class Quiz थ्री दिखाई देगा, जो कि हमारी क्लास होने के बाद हम अटेम्प्ट करेंगे। आ, और हम देख लेते हैं post class quiz four, post class quiz three कहाँ दिखाई देगा। अब यहाँ देखिए, जब हम यहाँ गए तो हमें यहाँ पर पोस्ट क्लास क्विज दिखाई दे रहा है एड्रेस कॉम्प्लेक्स वाले मॉड्यूल के नीचे। इसी तरीके से हम यदि हमारा Post Class Quiz फोर देखना चाहते हैं तो वो हमें विजुअलाइजिंग यूज़र नीड के नीचे दिखाई देगा। और ये देखिए आपको ये क्विज़ इस तरीके से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और I hope मेरे जो ये वीडियोस हैं ये आप में से बहुत से लोगों को हेल्प कर पा रहे हैं, पर फिर भी आ, मैं हंड्रेड परसेंट ये नहीं कहती कि ये वीडियो सबके लिए ही यूज़फुल होंगे। In if it is not useful then you can just mail at ImaginXP, you know. And if you like the video please click on like button and subscribe the channel so that मैं जब भी कोई वीडियो पोस्ट करूँ तो आप उससे अपडेटेड रहें।